जम्मू कश्मीर में धारा 370 हटने के बाद लगातार आतंकी संगठन वहां अशांति फैलाने की फिराक में रहते हैं और इसी का नतीजा है कि आज दिन घाटी में सेना और आतंकियों के बीच मुठभेड़ होती रहती है। जहां एक ओर सेना घाटी से आतंकियों का सफाया करने में लगी हुई है, तो वहीं कुछ आतंकी संगठन पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान की मदद से दहशत फैलाने का प्रयास करते रहते हैं। आपको बता दें, जम्मू कश्मीर के शोपियां से सेना और आतंकियों के बीच मुठभेड़ की खबर आ रही है। शनिवार देर शाम यहां एक मुठभेड़ में सेना ने दो आतंकियों को ढेर कर दिया। ये मुठभेड़ शोपियां के बनगांव इलाके में हुई। सुरक्षा बलों को आतंकियों के इस इलाके में छिपे होने की सूचना मिली थी, जिसके बाद पूरे इलाके की घेराबंदी की गई। सर्च ऑपरेशन के दौरान आतंकियों ने सुरक्षा बलों पर गोलीबारी की, तो वहीं जवाबी कार्रवाई में सेना के जवानों ने भी आतंकियों को मुंहतोड़ जवाब दिया और दो आतंकियों का खात्मा कर दिया। वहीं आपको बता दें, इस हमले में सेना के दो जवान घायल भी हुए हैं, जिन्हें 92 बेस हॉस्पिटल ले जाया गया। इसके बाद घायल जवानों में से एक जवान वीरगति को प्राप्त हो गए। आपको बता दें, अभी आतंकियों के खिलाफ सेना का अभियान जारी है। मारे गए आतंकियों की पहचान अभी नहीं हो पाई है। आपको बता दें कि इससे पहले द रेजिडेंट फ्रंट के आतंकियों ने सीआरपीएफ की पेट्रोलिंग पार्टी पर एक कायराना हमला किया था। इस हमले में दो जवान शहीद हुए थे, जिनकी पहचान उपनिरीक्षक मंगाराम देव बर्मन और कांस्टेबल अशोक कुमार के तौर पर हुई थी। वहीं अगर बीते रविवार की बात करें तो सुरक्षा बलों ने जम्मू कश्मीर के शोपियां में ही एक मुठभेड़ में चार आतंकियों को नेस्तनाबूद किया था। आपको बता दें कि पिछले सात दिनों से सेना और सुरक्षा बलों ने छह आतंकियों का काम तमाम किया है। वहीं सेना और सुरक्षा बलों के तीन जवानों ने अपना कर्तव्य निभाते हुए सर्वोच्च बलिदान दिया है। जनवरी 2021 से अब तक हुई 10 मुठभेड़ों में 20 आतंकी मारे गए हैं। इन मुठभेड़ों में 9 दक्षिण तथा एक उत्तरी कश्मीर में हुई मुठभेड़ में आतंकी मारे गए थे। मारे गए आतंकियों में 10 सिर्फ सोफिया में मारे गए हैं। रावलपोरा में 15 मार्च को तीन दिन तक चली मुठभेड़ में लश्कर सरगना सज्जाद अफगानी मारा गया था। उसके पास से भी एक अमेरिकी एम फोर राइफल और छत्तीस चीनी निर्मित स्टील की गोलियां मिली थीं। इन्हीं सब बातों से ये साफ हो जाता है कि पाकिस्तान के साथ मिलकर चीन भी भारत के खिलाफ आतंकी षड्यंत्र लगातार रच रहा है। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। अगर आप हमारी वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो और लाइक करना ना भूलें।